हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ विजिया और आप देख रहे हूँ विजिया स्क्रेटिव गादल फ्रेंड्स आज जो है क्यों एन वीडियो है हम आपके कोशन के जवाब देंगे उन कोशन के रिप्लाई देंगे जो कि मैंने अभी तट आपको नहीं दिये हैं तो इसमें सबसे प बुरादा अच्छा ही है जैसे हम लोग कोकोपीट यूज करते हैं वैसे ही लकडी का बुरादा है लेकिन आप उसमें ये भी ध्यान रखना कि प्लान को न्यूट्रियन मिल सके इसके लिए आप जो है गोबर खाद बर्मी कंपोस बोन मिल जैसे चीजों को भी उजित मात्र प्लीज सजेस्ट मी वाट टूबी जी हां बिलकुल जो है ओवर वाटरिंग की चक्तर में हो रहा है देखी जो टिप्स जो है ब्राउन हो गई है वो दुबारा से तो ग्रीन नहीं होंगी लेकिन हां आप यह जरूर कर सकते हो कि प्लांट में अब थोड़ा सा कम पानी डाल देंगी तो जुसकी नई ग्रोथ है वो हेल्दी आएगी तो आप ऐसा कर सकते हो हमारे पास जो है बहुत सारे कोश्चन्स जो है यह चीतियों की प्राव्लम्स के बारे की बारे में आरहे हैं तो हम जो है आपको कई तरीके के सोलुशन्स बताएंगे और उसमें से आपको जो भी solution हल हो मतलब आप प्राई करना जो भी चीज़े आपको suitable लगती है वो करिएगा तो इसका answer जो है हम वीडियो बना करके देंगे वीडियो जो है आपको 10 days में मिल सकता है next question जो है यह दो जने का लिया है अनुप्रिया जी का है और रोश्नी जी का है रोश्नी जी ने भी मिलता जलता question पूचा है तो हम आपको question बताते हैं तो अनुप्रिया जी ने लिखा है कि कुल जिन पहले सेम के सीट लगाए थे उसमें 4-5 लीफ्स भी आ गई लेकिन अचानक देखा तो उसमें छेद हो गए थे लीफ्स में छेद हो गए थे समझ में नहीं आ रहा क्या करें तो अनुप्रिया जी और रोष्णी जी आपकी लीफ्स में जो हैं लीफ्स को कीड़े खा रहे हैं ऐसा अकसर होता है मुझा सरी ऐसा हो जाता है कीड़े खाते हैं हमारे भी ठाई प्रांट में कीड़े खाल हुए हैं छेपशेद करक्ते लीप्स में तो देखें इसके लिए सबसे आसान तरीका यह है कि आप नीम ओयल का यूज करते रहें नीम ओयल से क्या होता है पत्तियां थोड़ी से पत्ति हो जाती है और उसमें जो है कीड़े नहीं ब्रैटते हैं नहीं खाते हैं उसको देखें हम तो नीम ओयल यूज करेंगे अगर आपको नीम ओयल से स्ट्रक्शन नहीं है तो आप जो है अपने यहां की कोई भी लोकल शॉप है वहां जा करके आप पूछ सकते हो जो भ नुजद शान जी कल गया है इन्हों में लिखा है कि आपके घजानिया है रेनी सीजन में कैसे बचाएं तो नुजद जी मेरे घजानिया खतम हो चुके हैं जब पिछले दस दिन में बहुत तेजगर्णी पड़ी थी तो उस समय मेरे घजानिया के इतने भी फ्रांच से खत तो इस पर ध्यान रटना अभी फिलाल आपको में यही कह सकती हूं कि बारिश में ओवर पॉक्षिंग से उसको बचाएगा और पीछे जब में वीडियो बनाया था उसमें जो टिप्स बताएं थी उसको आप फॉलो कर सकते हो कि रीने सीजन में अपने प्लांच में कैसे द मॉनिका जी जी लीफ माइनर होता है यह एक एक्चुली में मक्खी के कारण होता है एक जो मक्खी होती है वो पत्तियों में बैठ करके अपने लावा दे देती है और वो लावा जो होता है पत्तियों के अंदर ही अंदर घूमता रहता है जैसे मैच्योर होता है ना पत्ति क मुव्मेंट बनाए रखता है जहां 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 तो वहां वहां उसके जो घूमने के निशान बन जाते हैं पत्तियों के ऊपर कुछ समय बार वो अपने आप पीजर मैच्छी और हो जाता है तो पत्ती मिसे निकल करके बुद्धाई तो मख्वी अपना लावा देती है तो उ सबसे असान तरीका ये है कि आप उन पत्yuk को तोड़ करके किसी पॉलखे saya में भर करको सीधे डीस्ट विंड में फिलत धी ढाई है वहर उ सबसे असान तरीका लगता है तो पढ़े रहने है फिर आगे हां जैसे हमाई जानकारी बढ़ेगी तो हम तो कभी हो सकता है अपनी और इंफोर्मेशन आपके संग सेर करें फिल्हाल आप तंप्रेरी इलाज तो यही कर सकते हो ज्यादा प्रॉब्लम हो दियो तो पक्ति तोड़ करके फ्रेक दीजिए फॉलखन में बन करके फोड़ी बहुत होड़ी तो पड़ा रहें जिए कोई ऐसा परक में हो नेक्स कोचन जो है यह रेश्मा और श्रीया जी का है श्रीया जी लिखती है कि मेरा चिली का प्लांट साथ इंच के कॉट में लगा है उसमें फ्लावर्स पीले होकर के ग्रॉप हो रहे हैं मैं सीवी बोन मिल्क कमपोस्ट यूज करती हैं तो साथ इंच में लगा है ठीक है लग जाता है ग्रो हो जाता कोई प्रब्लम नहीं होती है आप यह देखना कि आपका जो प्लांट है वो कितना पुराना है देखे जब प्लांट मेया नेया फ्लावरिंग करता है तो शुरू के जो प्लांट में जितनी फ्लावर्स निकलते हैं सबसे जो है जरूरी नहीं होता है कि पल बने कुछ के बनते हैं और दूसरी चीच आप यह भी जान रखना कि जब आपके में फ्लावर्स आते हैं तो आप प्लांट में बहुत जड़ा पानी मत देना अधिक पानी से भी जो होत मैं गार्डिनिंग काफी समय से कर रही हूं। मैं अभने ग्राउंट प्लो गार्डन की मित्टी बिल्कुल विग टेरीस में नहीं लाती हूं। क्योंकि ground floor garden में थोड़ी से मिर्टी में वहां की दीमक है, plants खराब हो जाते हैं, और मैं नहीं चाहती हूँ कि हमारे terrace के plant जो है, वो दीमक की वज़े से खराब हो, तो मैं ground floor से बिलकुल नहीं लाती हूँ, मैं अधिक तर जो भी मिर्टी इखटा करती हूँ, वो कोकोपीट से लेती हूँ, बनाती हूँ, या पर यो कंपोस्टिंग करते हैं उससे, इनी दूनों से मेरी इखटा होती रही है, और मिर्टी को जो है, मैं recycling कहदे, या हम कहदे, refresh करके यूज़ करती रहती हूँ, मिर्टी की जब भी हमें कमी पढ़ती है, कॉकोपीट की ब्रिक्स मंगा लेते हैं, उसी को यूज़ करते हैं, हम कंपोस्टिंग भी करते हैं, आपको मेरी प्लांट जित्ने भी आपको दिखा रहे हैं, जब भी इन प्लांट सूखेंगे, सीज़े इन मेरी मित्टी में बढ़ेंगे, पेज한다 dot ten लोग ने पूछा है इस समय नाम जो मेरे पास है तनिश्क जी है और जर्जबीर जी इन्होंने पूछा है इन्होंने लिखा है कि इनके बेजिटेबिल के प्लांट है। एक जादे नेतको का लिखा है एक ने कुकंबर का लिखा है तो इन्होंने कहा है कि इसमें जो है केवल मेल फ्लावर्स आ रहे हैं फीमेल फ्लावर्स अभी नहीं आ रहे हैं तो मैं यह कहूंगे कि देखे सबसे पहले मेल फ्लावर ही आते हैं मेल फ्लावर आने के बार कम से कम 15-20 दिन बार जो होते हैं फिमेल फ्लावर निकलते हैं यह बेल होती है उसमें तो आप यह चेक कर लो कि 15-20 दिन हो गया है उसके बाद भी आपके में फिमेल फ्लावर नहीं आ रहे हैं तो आप यह कहीं देखना कि आप अपनी मिट्टी में बहुत ज़्यादा नाइफ्रोजन तो नहीं देरो वह बहु उसके लिए हम आपको यह कहेंगे कि आपका अगर कोईडी बेल है बहुत ज़्यादा बहर रही है बहुत ज़्यादा बहुने के मतलब है उसमें जो हें जो में ब्रांच होती है उसमें 15 पत्ते तक आ गया है 15 लीफ आ गई है तो उसको आप हटा दीजे खुटक दीजे वहा मतलब उसमें भी 15 पंद्रा लीफ हो रही है तो फिर वहां से आप उसको पिंच कर दो फ्लावर्स आपको ज्यादा मिलेंगे इस चीशका ध्यान रखना में ब्रांच हटा दीजे उसके बाद साइड ब्रांच जो करने दीजें साइड ब्रांच उसके नहीं हो सकता है नहीं साइड ब्रांच इसको भी 15 पंद्रा पत्यों के बाद विश्या तो कहते हैं 13 तेरा ली पक्यों के बाद ही पुटक देना चाहिए लेकिन हमने कुछ भी ऐसा हाड़न पास्ट रूल नहीं पॉलो कर रहा है तो हम तो देखते हैं बहुत बढ़ी हो रही है तो उसको हम कि मेल प्रावर्स आएंगे तो यह सब तो कोश्चंज पेंने कर दिया है कुछ कोश्चंज के रिप्लाइब नहीं करें हैं तो इसलिए उसको शॉट करने के लिए उस पर हम सेपरेट वीडियो बना देंगे कई सारे वीडियो बनाएंगे जो नेक्स 10 देज में हम वीडियो बनाएंगे उसके जो में टॉपिक है वो रहेंगे मेरे बरसाथ में कौन सा फटलाइजर डाले सकलेंस के बारे में साथ में चीकियों के बारे में हम बताएंगे जल्दी विदिन 10 देज आपको इन सब कोशन के आंसर मिल जाएंगे मेरे वीडियो के मागर से पसंद आई हो तो लाइक करना बिल्कुल मत बूलना मेरे चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब भी कर लेंगे और आप मेरे वीडियो को अपने दोस्तों के बीच भी शेयर कर सकते हैं ताकि यह इनफॉर्मेशन अधिक से अधिक लोगों तक पहुंच सके हैं फिर मिलेंगे आप से एक नह पंजानकारी के साथ तक तक के लिए गुल्ट बाई